देखिए यहां पर मैं देख रहा हूँ लगभर एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस दस लोग स्रिफ एक ही काम को कर रहे हैं और यह ब्रेड में रिपिट लगाना रिपिट मारने के काम को लग रहे हैं अगर किसी फैक्टरी में दस लोग होते हैं न सर तो वो पूर कर रहे हैं जब इतने लोग एक मामूरी से काम में लगे हुए है तो डिमांड इसका बहुत ज्यादा है सोचने वाली बात हैं डिमांड एंड सप्लाई का थेवरी यहां पर वर्क कर रहा है दिमांड जादा है जिसको फुंसिल करने के लिए इतने लोगों को लड़ाया गया है दस लोग, वाई क्यों इतना दिमांड है, इसको समझिये दिमांड का सबसे बड़ा कारण है इस साट्री से लोग को नया जुगने का मौता मिल रहा है जेनरली जितने भी ब्रांडेट की फैक्टरी है, उसका हर जगा डिलर, डिस्ट्रिबूटर सब बना हुआ है लेकिन यहाँ पे एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी लोग को मिल रहा है, डिलर, डिस्ट्रिबूटर बनने का इसलिए यहाँ पे बहुत तेजी से, अब यह फैक्टरी खुली ही मार्च में, और इतना ज्यादा यहाँ पे डिमांड आ दिया, सब लोग वीडियो को देख रहे हैं, लोग मंतली वीडियो को देख रहे हैं, अमाय वीडियो बना-बना के लोगों को दिखाने का काम कर रह हैं, तो लोग देख रहे हैं कि कि स्टेजी से यहाँ काम हो रहा है, तो भाई, जो वीडियो में नंबर आ रहा है, यह रूचिका मेडम का नंबर आ रहा है, बिल्कुल टाइम मत गवाई यह, पता नहीं कब को वीडियो कहां देख रहा है, और हो सकते आपकी छेत्र का कोई प्रिंस्पूल अपनाया जा रहा है, कि अगर एक छेत्र में कोई डिस्ट्रिविंटर बन गया, तो भाई, उस छेत्र में फिस्ट्रे आजमी को काम नहीं देना है, जाहिर सी बात है, ऐसा होना भी चाहिए, अगर ऐसा नहीं होगा, तो कोई क्यों आपके साथ जुड़ेग तो राहूल जी कोई नया बैपारी नहीं नहीं है, राहूल जी बहुत मजेवे खिलारी है, एक जवाना से इनके यहाँ पंखे का टॉप बोटम का पीडी सी यूनिट यानि प्रेसर डाइकास्टिंग का मसीन चल रहा है, अब बड़ी-बडी कमपनियों को कच्छा माल जा तॉप बोटम, मैंने देखा है, आधा आधा किलो का टॉप बनता है, आधा आधा किलो का बोटम, सर्व मार्केट में तो 140 क्राम और 140 ग्राम का बोल बाला है, तो यहाँ पी जो क्वालिटी बनता है, इसके बाद इनकी दूसरी फाक्ट्री आई, स्टांपिंग बनाने की, दो ही क्वालिटी का तो वहाँ स्टांपिंग मैंने बनते देखा, 2014 से मैं आ रहा हूँ, आज हो गया करीब करीब 11 साल, इन 11 साल में मैंने दो ही क्वालिटी को देखा, एक CRC हाईपम और दूसरा CRNO, तर यह दो क्वालिटी लेने वाले कौन है, बस ब्रांड यहाँ, जितन कोई भी गरहांग देना नहीं चाहेगा, तो जाहिर सी बात हैं, इनका कस्टमर ब्रांडेट का रहा है, उसके बाद इन्हों ने यह तीसरी फेक्ट्री को डाल दिया है, यह पंखे का सर्की है, विक्चुरा एर मोसर, यह भी फरीदा बात में हैं, और इनकी तीनों कंपनी फरीदाबाद में ही है, और लगधर 50 किलोमीटर के दाएरे में है, चाहे दी एलेफ एनेच पीसी का तारखाना हो, जो टॉप बोटम बनाती हो, चाहे सेक्टर 59 का तारखाना हो, जो स्टांटिंग बनाती हो, चाहे यह पंखे का तारखाना हो, जो परिथिला फरीदाबाद में है तो ये तीनों फैक्ट्री सरीवी राहुल जी का है उजा मेटल इंका ब्रांड है और ये है विक्चिवा एर्मोसन बिल्कुल इससे जुड़िये रूचिका मेडम का नंबर वीडियो में आ रहा है आप बता कीजिए अगर कहीं कोई जगा खाली है अभी तक तो मैं तो क सब्सक्राइब कीजिए नमस्कार जय हिंद आप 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 झाली का ऑमस्क्भाइब कीजिए और बता क Ka hiss आप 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 आप